जैसे पहला पॉइंट दिया गया सिंधु नदी घाटी में कला का उद्भव इशापूर्व तीशरी शताब्दी के उत्रार्थ में होता है तो ये कोश्चन्स खूब पूशा जाता है कि सिंधु घाटी शब्वता का जो उद्भव है यानि विकाश है कब तो इशापूर्व तीशरी शताब्दी आंसर बनता है याद रखना है अगला पॉइंट शिंधु नदी योम उसकी शायक नदीयों के बीच जो पनपी शब्वता है उसे हम क्या कहते हैं उसे हम लोग शिंधु शब्वता वा हडपा शब्वता के नाम से पुकारते हैं अगला पॉइंट आता है शिंधु शब्वता भारत में अतीत की शब्व से पहली शुंदर और बढ़ियां तस्बीर शिंधु गाटी शब्वता में ही मिलती है तो भारत के अतीद का सबसे बढ़ियां वाला सबसे शुंदर वाला तस्वीर कहां दिखाई देता है शिंधू गाटी शब्धा में ही दिखाई देता है आगे बात करते हैं अगला पॉइंट आता है शिंधू शब्धा का शंबन्ध मुक्तिया भारत और पाकिस्तान से रहा ह आप जानते हैं लकराना प्रांत वाला भी बिल्ट होता है और भारत वाला भी जिसे आप मेडर्फ वाला बिल्ट देखें तो भारत में आता है लोथर वाला बिल्ट देखें वो भारत में आता है और बहुत सारे स्थान जिसे हैं सुरकुर्दा आप देखेंगे गुजरात व होती है अगला पॉइंट आप से पूछा जा राय मित्रों कि यह श्रभ्यता मुखितया किसे है तो वास्तुकला यानि भौन निर्माण की कला की रूप में जानी जाती है क्यों क्यों कि यहां पे नगर बसानी की बढ़िया योजना थी और अच्छे छे नगर भी मिले हैं जि प्रमुक अस्तल कौन-कौन से है तो पहला नाम जो है मोहन जूदुरू लगाना और दूसरा नाम जो है हडबा लगाना मोहन जूदुरू वाला होता है जिसरस रखाल दास्मारजी उनेशियो 22 में खोशते हैं सिंध प्रांत लकराकना में पाया जाता है और जो हडबा होता तो पशू पती लगाना होता है, पशू पती लगाना होता है, अब कोई पॉइंट बचेगा नहीं, हर एक पॉइंट से लगभग लेने का प्रयास किया गया है डाटा, तो उम्मीद है कि समझ में सब कुछ आयेगा, शिंदू शबयता की खोश के बात करते हैं, सर जो है जनरल कर रिगिंगं महोदे ने शरपर्थाम हडपा टीले का पता लगाया, कब लगाया, अठारा अठारा अठार में, उनईशु एकाइस हिस्बी में राय बहादूर दयाराम सानी ने हडपा टीले का सबसे पहले उत्खनन का कारी करवाया, जिससे यह शबयता प्रकास में आ जा शिंधूर शबिता का अगर समय पूछा जाए तो बहुत सारे विद्वान, बहुत सारे मत आते हैं, शिंधूर शबिता के समय में लेकर के बिभिन विद्वानों ने अलग-अलग मत दिया है, जिसमें माधों शुरूप वद्स के अगरबात करते हैं, तो 3500 इसा पूरुप तक यह ले जाते हैं, डीपी अगरवाल जी, जिबकि अन्नी की अगर बात करते हैं, तो जैसे रेडियो कार्बन डेटिंग के अगर बात करें, C14 की अकरडिंग आता है, तो उसमें आता है कि 350 से 1750, जैसे नाम दिया गया डीपी अगरवाल, और अगर NCRT की बात करते हैं, तो इसके कार्डिंग 2550 इसापुरुव से स्टार्ट होता है, और 1750 इसापुरुव तक शिन्दू गाड़ी शबयता का कालखंड माने जाता है, आगे बात करते हैं, शिन्दू शबयता का सरवाधिक माने तेथी कौन सा है, तो कारबन डेटिंग वाला है, जो 350 शिन्दू गाड़ी शबयता है, ये इनिड़स बयली सिबलाइजेशन है, शिन्दू सबयता का अगर आकार की बात करते हैं, इसी करम में आप याद रखना, आगे बात करते हैं, शिन्दू शबयता है, उसमें शिन्दू बहती है, जेलम बहती है, चिनाप बहती है, राभी बहती है शतुलाज बहती है उसके साद ब्यास ब्यास को सतुलाज की सायक नदी माना जाता है तो ये छे महधपुरौण नदिया जो है शिंदू-घाटे शबयता कहा जाता है, अलग अलग लोग नाम आजाता है अब अगे बात करते हैं टो श不對 का नगर विवाजन कैसा रह है आप देखेंगे तो सिंदु गाटी का जो नगर विवाजन है दो अस्तरों पर बना होता है पहला पास्षिमि और दुर्ग तीला वाला कैसे दिखाई देता है ओर आगे अगर बात करते है तो दुर्गौ तीला जो यित्री ऐस्टरियों होता है थी ऐस्टरियों होता है आगे बात करते हैं ह Twin todosohlod जो क्यों सर्तों कोई और अतार आग ऑव्रतिति कीजिक यह डेज तो मांड़ गॉमरी जिला पाकिस्तान में होता है इसे शिंधू शब्यता का उत्री राजधानी भी कहा जाता है शिंधू शब्यता का उत्री राजधानी कौन है तो शिंधू शब्यता का उत्री राजधानी माना जाता है मित्रों वो माना जाता है किसे किसे माना जाता है मौन्ट गुमरी जिलाफ पाकिस्तान वाला क्यों यानी हडपा को आगे बात करते हैं हडपा की बात आती है और हडपा की बात आती है तो कहा जाता है हडपा नामक प्राचीन हेड़ोपिया रिगवेद में दिखाई देता है यूरूपिया शब्द जो है रिक बेद में दिखाई देता है हडपा शब्धा सरपर्थम कब तो 1826 S.B. में चार्ल्स मेनन ने जो है इसके बारे में पता किया यानि उल्लेक किया इस शब्धा की खोज की अगर बात होती है तो 1878 S.B. में पंजाब वाला बिल्ट होता है और उसमें जो है राभी ने दिके किनारे उत्रान का कारे करवाते है हडपा का नगर बिवाजन कैसा है तो दूस्तरी रहा है जबकि पूर्भी टिला और पश्मी टिला पूरबी टिला और पश्मी टिला में आपने दोनों को देखा है पश्मी टिला ऐसे उपर उपर होता है और जो पूरबी टिला होता है वो लेटा वाला होता है तो इस टाइप से नगर विवाजन रहा है हडपा से परा तोसेश क्या है तो तामबा गलाने का कार खाना यहीं को पूछा चाता है कौन सा क्या कहां से मिला है याद रखना तामबा गलाने का कार खाना हो हडपा से मिला बरतन का मचुवारा का चितर हो हडपा से मिला 33 फूट चोड़ा मुख्य राज जमार गए आज की डेट में जो आपका निशनल हाइब है उस टाइब का 33 फुट जोड़ा तो ये भी मिला है हडपा में तामबा का एक का दिखाई देता है हडपा में शूती कपड़े का टुकला दिखाई देता है हडपा में पच्छी का पिंजला दिखाई देता है हडपा च्छा बाई च्छा यानि बारा कमरों की पंक्तियों में बना अन्नागार एक बड़ा तगड़ा वाला अन्नागार जो हडपा की सबसे बड़ी इमारत बानी जाती है ये भी कहा मिला है हडपा में संख पर बना बैल संख पर बना बैल जो दिखाई देता है या कहाँ दिखाई देता है ये भी आपको हलपपा में दिखाई दे जाएगा और उरुरता की देवी जी से माना जाता है वो उसका निकलता कहाँ दर साएगा तो उरुरता की देवी जो है मिली है वो भी हडपा में दिखाई देती है और हडपा से प्राप तो दो धड़ है तो पुरुस धर मिलता है दूसरा नर्दक धर मिलता है दोनों कहां दिखाई देता है हडपा में दिखाई देता है अगर पुरुस धर की बात करते हैं तो लाल पत्थर से बना हुआ है पुरुस धर जबकि जो नर्तक धर मिला है यहीं पर इसमें नटराज जो है और यह जो है काला सलेटा पत्थर से मिला हुआ है माप इसके 3.07 से 3.08 है पचीस सो इसा पुर्व का यह भी माना जाता है राष्टे संग्राले निदिल्ले में नर्तक धड़ भी रखा हुआ है जो हाप्पा से प्राप्त हुआ है यह दोनों की जानकरियां थे अब थोड़ा सा हम लोग और बात कर लें जैसे आर 37 कबरिस्तान कहां से मिला है तो यह भी आपको हडपा में दिखाई दे जाएगा उसके साथ हडपा से प्राप्त अधिकांस्तिया बरतुनों पे लाल धरातर और काले काले रंग से चित्रकाल यह हडपा में हुआ है बरतुनों पे शेंधों से बता कि प्रमुख नगर कुण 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 से हैं तो देखें अगर प्रमुख नगर की बात हो जैसे प्रमुख नगर आये तो दो लगाना है एक तो हडपा दूसरा मोहन जुदलों अगर सब जो है शेंधों से बता कि पू क dépl esp altura dollars 7th प्राप्ट करने स pouv जब पलता है मोंजुलारो ंटे लाकर लापना जील के सिंधुनधी श्हीं नदी के दाहिने तर्में होता है। कि इस को यहाँ इसी को आजाता है भूτο का spricht या फिर मुर्दों का टीला या फिर लासों का धेर ठीक है आगे बात करते हैं कि क्या क्या उशेश आपको यहां लासों के धेर से मिले है यानि महुंजदारों से मिले है तो अननागार मिलता है सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है शबादाह का उशेश मिलता है महुंजदारो से प्राप्तवी और मूल उप्षे इसकी जो माफ है 10.5 हाइट है पांच चोड़ाई है और 2.5 इसकी मोटाई है 4.10 इंच के रूप में इसी लंबाई और देखी जाती है और आगे तो कहा जाता है तो जो डांच गल मिलते है उसका माध्धियम कांस से होता है नि ब्रांज होता है ड्लाई बिधी कैसी है तो मधुचिस्टिंग बिधी में जो हैसे डाला गया है और कहा रखा हुआ है तो राष्टे संग्राले नए दिली में आपको दिखाई दे जाएगा लंबाई आप जानते हैं देशन में वो 5 सेंटीमेटर चुणाई आप जानते हैं 5 सेंटीमेटर मुटाई जो है 2 सेंटीमेटर होता है मुद्रा कैसा है त्रभांग मुद्रा में है त्रभांग मुद्रा तो ये भी पूछा जाता है त्रभांग मुद्रा में है ये बिलकुल कुमसा है डांसिंगल है ये तो बात डांसिंगल के साथ आपको दाढ़ी वाला सिर्वे दिखाई देता है तो दाढ़ी वाले सिलकों भ हाथी के कपाल मिलते हैं बंदर की मूर्ती मिलती है पश्पती मुहर मिलती है शवहा भौन मिलता है दाढ़ी वाले पुजारी की प्रत्मा मिलती है स्वास्तिक चिन युक्त मूर्ती मिलती है और उसके साथ महा बिद्याले का भीशाच छेप को कहां दिखाई दे जाता है तो स अगर मात की बात करते हैं इंटार्प में बात करते हैं क्या है 1898 जो है मीटर लंबा है 7.01 मीटर चौना है और 2.4-3 मीटर गहरा है यह ब्रह दसनानागार की बात हो रही है जो आपका आज की देट डेट का क्या है अरे पॉन टाइप का होता है जिसे आज खल की डेट में खुम नेया नाम देते हैं अड़ान्स टेक्नोलाजी में वही है अगला पॉइंट कहे रहा है यह असनानागार शिंदूर शबता कि शबशे महतप्रो निमारत की रूप में माना जाता है को उसा ब्रह असनानागार मारसल महतप्रो ने इस असनानागार को ततकालिन विशो का आश्चर जनक निर्मार कहा था बताओ उस टाइम में जो है अस्चर जनक निर्मार हुआ आज की डेट में अच्छे अच्छे वाटर टैंक है अच्छे अच्छे आपके क्या होते हैं याद नहीं आ रहा है अभी याद आता बताते हैं और इस असनानगार में पूरभी दिशा में कुशान कालिन जो है अस्तूब भी आपको दिखाई दे जाएगा नर्तकी की प्रतिमा जो मिलती है उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं और इसकी गले में एक तरफुला हार भी दरसाने का प्यास किया गया है नर्तकी की प्रतिमा में मुर्ती की जो उचाई है वो दस दमलोग पान सेंटिमेटर यानि चार दमलोग एक इंची है बहुत पूछा गया है कोशनस बहुत बार विवादू में रहा कई जगे नाइट वैट थरी और कई जगे दस दमलोग पान सेंटिमेटर आंसस लगाना यह मुर्ती कास माद्धें में है और मधूय चेस्टिन्ग बीदी में बनाईगए है पाकिस्तान के नाम से जना जाता है माद्धें के पुठिमा जो मदर गाडडेड है वह कहां पे दिखाई देता है महंच दरव में आपको दिखाई दे जाता है माद्धेम कैसा होता यह तो इसका माद्धेम तीरा कोटाया यानी पकी हुई मिट्टी से बनाया गया है कहां पे संग रही थाhen तो राश्च्रे शंग ढले नही दिली में आपको दिखाएते जाएगा कौन सा म्रडम मूर्ती म्रडम मूर्ती आगे बात करते हैं अगला पॉइंट आता है टेरा कोटा माद्धे में बनी यह मूर्ती चिकोटी बिधी से बनाई गए हो इस मूर्ती में सिरे पे जो है पंखे नुमा कप नुमा आकार की टोपी है यानि जो कप नुमा आकार होता है जिसे आप कैप कहते हैं होली होली में बहुत जाद बेखता है तो ऐसी टोपी मूलूप से दिखाया गया है टेरा कोटा माद्धे में मूर्ती है और आगे बात करते हैं तो अगला पोइटा आता है पश्वती मूहर पश्वती मूहर आपको कैसे दिखाय देती है पश्वती मूहर का जो माद्धे में है मित्रो वो इस्टे tight यानि सेलखडी पत्थर में बना हुआ है पश्वती की मूहर और पाल्थी मार का बैठा मनुष्य आकरती और तीन मुखवाले देउटा को जो है इस पर दरसाने का प्रयास किया गया तीन मुखवाले देउटा है और पस्पती मारा बैठा जो है यानि पलती मारा एक बैठा मनुष्य है या इसा दरसाने का प्रयास पस्पती मुखर में किया गया है पुष्पती की इस आकरती में तीन स्रंगे वाले मुकट को दरसाने का प्रयास किया गया है आकरती के दाएं तरफ हाथी और बाग है और बाएं तरफ गैड़ा और भैसा है नीशे हिरन की आकरती को दरसाया गया है जो के दारुन और लियकि प्रतिमर की प्रतिमग को बनाया गया है यह तो बात आपके किस जो कि हो रही थी है पुरश्पती मोहर 남자 Windows जो जो तरुहें में पाइग है इसे बार हां जो है kadar प्रतिमर अशिता है नि कुछ पाइगा से चाहशा है त्रेस्तरीम क्या क्या आता है एक तो दुर्ग आता है दुसरा मद्ध टीला आता है दुसरा जो है नगर टीला आता है तो दुर्ग टीला मद्ध टीला और नगर टीला के रूप में बाट अगया है इसे किसे धोला बीरा को यह है आपका दुर्ग टीला यह है आपका मद्ध टीला यह है आपका नगर टीला इस टाइप से बारता गया वर्तमान में धोला बीरा जो है शिंदु शर्दा का भारत में इस ते दूसरा सबसे बड़ा वाला अस्तर माना जाता है तो सबसे बड़ा दूसरा कुंसा अस्तर है उसका नाम होता है आपका धौला बीरा जो गुजरात में पाया जाता है धौला बीरा को 2021 में यूनेस को द्वारा बिश्व धरोगा अस्तल की सूची में भी शामिल कर लिया गया तो कोश्चन्स इंपोर्टेंट है 2023 का पेपर देने जा रहा है होशकता आप से कोश्चन्स पूछ ले आप 2022 वाला जो आप 148 पतह करने वाला है उसमें आप पूछ रहा है तो होशकता आप से पूछ ले तो इसलिए आपको याद रखना होगा इस नगर में किले बंदी का भी शाच्छे दिखाई देता है शिंदो सब्दा का सबसे नवीनतम सहर भी इसे मना जाता है भारत का सेकेंड सबसे बड़ावाला सहर मना जाता है और 2021 में से यूनेशको ने भी शुद्रोगा अस्थल के रूप में भी शामिल कर लिया है किसको धोला वीरा तो ये तो बात होगी धोला वीरा धोला वीरा से क्यों से उसेश आपको दिखाई देते हैं तो सबसे बढ़ियां वाला बांध यहां पर दिखाई देता है क्या दिखाई देता है बांध पालिसदार स्वेट पत्थर इस्टेडियम तडबंध और दस बाटर कहां दिखाये देता है बनावली में और ताम्वे का जो रथ होता है कहां दिखाये देता है दैमाबाद में मिलता है तो यह ज़ो है सभी point थोड़े से भिणता को लिए हुए हैए और इसको आपको याद रखने की जरूरत है इसको आपको समझने की जरूरत है अगर आगी बात करते हैं अगला पोइंट क्या आता है अगला पोइंट चन्होद्रू आता है जो पाकिस्तान में पाया जाता है यहां जो अईसेस मिलते है क्या है? कुट्टे बिल्ले का पीछा करता हुआ चेतर कहा मिलता है चनहुदुरू पाकिस्तान में मिलता है शोंदर प्रसाधन कहा मिलता है चनहुदुरू मिलता है अलंकर थाती कहा मिलता है चनहुदुरू मिलता है कि तांबे का बतक है तांबे का हंस आपने देखा लोथल से मिलता है और जो की तांबे का जो बतक होता है वो कहां से दिखाए दिता है तांबे का बतक तो बिना गर्वाला केला शिंधुनगर कॉंशा है वो भी आपको चनहूदलो आंसस लगाना होगा चनहूदलो दलो ठीक है तो ये बात चनहूदलो की हो गई चनहूदलो की बात काली बंगा की बात होगी रुरास्थान में पाया जाता है काली बंगा रास्थान प्राप तोसेश क्या है काले रंग की चूणिया मिलती है जुते वे खेट का साच बहुत इंपोर्टेंट है काली बंगा से मिलता है घरों में कुईये के साच जी कहां दिखाए देता है घर में कुवा बना हुआ है आईसा द्रश्य आपको देखने को मिलता है तो वो भी आपको काली बंगा से मिल जाता है जिबकि तांबे की बटन की एक रवात होती है तो तांबे का बटन भी आपको काली बंगा रास्थान से मिलता है बेलनाकार मोहर कहां मिलती है कहां दिखाई देता है तो ऐसा द्रेश भी आपको काली बंगा में दिखाई दे जाता है उसके साथ लकड़ी के निलियों के साच कहां दिखाई देता है तो ऐसा द्रेश आपको काली बंगा में दिखाई देता है उनकुन कहां दिखाई देता है तो यह भी काली बंगा में द रिखा था काली रंग की चूनिया कहां मिलता है काली बंगा रास्थान में मिलता है तो ये बात काली बंगां से हो गया कोश्चन से यही सब पुछेगा साचे कहां से मिला है ठीक है आगे लोथल की बात करता है लोथल गुजरात वाला बेल्ट होता है लोथल शिंदू शबता क्या मिलते हैं लोथल से तो लोथल में जो है गोदी बाड़ा के शाच मिलते हैं गोदी वाला मतलब जहाज बनाने का कारकाना तामबे कहांस मिलता है लोथल से तराजू के शाच और पत्रों के उसके साथ सोला की अनुपात में फारसी की मुहरे आपको कहा दिखाई देते हैं लोथल में दिखाई देते हैं योगम शमाधिया आपको कहा दिखाई देते हैं दो लोगों को एक साथ दपनाया गया हो योगमाने जोडा जोडा के साथ दर्साया गया हो तो ये भी आपको लो नाव और दिशामापक यंद्र कहां दिखाए देता है तो ये भी आपको लोथल गुजरात में देखने को मिल जाएगा तो ये बात लोथल की हो गई लोथल गुजरात वाले की हो गई इसके बाद बनावली यानि हरियाना वाला वेल्ट होगा हरियाना हरियाना के हिसार जले म में किसा-ष्य क किनार को होता है को dibina voli भाण पर मिट्रों क ne के भषी ऑन-वाला हल Leeta K不錯, Malik का मिलता है तो वह भी आपको बनावली हरियाना में देखने को मिल जाता है तो बनावली हरियाना वाला वेल्ट होता है और इसमें जो सच मिल् tätä को बताने प्रयास करें प्रांतिय राजधानी भी कहा जाता है रप्पा शब्धा की प्रांतिय राजधानी क्या है तो आपकी राखी गड़ी हरियाणा है वर्तमान में ग्यात सिंधु शब्धा का भारत में इस्तित सबसे बड़ा अस्तल कौन सा है तो आपका राखी गड़ी ही होता है तो माता थल से जो मिलता है वो हर्याना में पाए जाता है माता थल और क्या मिलता है संखे की जूणिया आपको दिखाई दे जाएंगी जिफ की आलमगीर पर उत्तरप्रदेश के अगर बात करते हैं यहां से क्या मिलता है रोटी बेलने की चोकी रोटी बेलने की चोकी जिसे देखते थे, मुख्य क्या देखते थे, इस्ट देवी, पश्पती की अगर बात करते हैं, योगीश्वर देखाई देते थे, कुबरवाला बैल कैसा था, पवित्र पच्छी माना जाता था, पीपल कैसा था, पवित्र बिर्च माना जाता था, स्वास्तिक का जाता था, सुर् क्या भी से इसता रही जैसे शिंदु आशी जो गियों हूँ मुखे फसल फिर तिल मटर कपास और चावल उसके साथ बेशाई फसलों में जो है खेती किया करते थे जो उसके बाद गियों शिंदु आशी जो है ये नारियल खजूर आम तरबूज आदी फलों का शिवन करते थे इसे जानकारी मिर्दभान्डों पे आंके चित्रों के देखने से होती है और फिर चित्रों को ग्यात करने से होती है शिंदु शब्हता में सरप्रथम किसकी तो कपास की खेती का साच दिखाई देता है करसी के प्राचिंतम साच महरगर पाकिस्तान से प्रात होते हैं कहां से तो प्राचिंतम साच की बात होती है महरगर पाकिस्तान से दिखाई दे जाते हैं कपास शिंदु शब्हता की शिंदु भाटी के लोग, आगे बात करते हैं, शिंदु सब्रेटा के लोग घ्णे का जो है ग्यान नहीं था, तो ये कोस्टन्स पूछा जाता है, क्योंकि निगेटिब में दिया गया है, तो ये पूछा जाएगा, शिंदु सब्रेटा के लोग कौन से और सोना, कांशा, पीतल और सीशा आधी धातूं का दियान बहुत अच्छे से था, कांशा क्या होता है तामा पलस टिन पलस जस्ता मिला दो 97 और तीन के रिशियो में आराम से आपका कांशा तयार हो साएगा कांशी, कांशी प्रतिमा ही आपको दिखाए देती है, डांसिंगल जो महँच दाड़ो से मिलती है और आगे बात करते हैं और इसकी खूबिया क्या रही है और इसकी उपलब्धियां क्या रही है नहीं है, शिंदुशा बता के लोग मुक्रोप्शी कांशी धातूं को बनाया करते थे शुन्दू से बता के लोग सरबाधिक तामर धातू का प्रियोग किये हैं सबसे आदा तामा का प्रियोग किये हैं शुन्दू से बता के लोगों ने लोह धातू की जानकारी नहीं होती थी शिन्धू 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 शिन्ध सब्सक्राइब करते हैं। और बात करते हैं सरबाधिक मोहरे कैसी रही है सिल्खडी और उसके साथ वर्गाकार सिल्खडी आपको दिखाए देती है मोहरों की अधिकांस मोटाई जो है वो एक दसमलो पांच इंच होती थी मोहर मोटी होती थी उसके साथ और क्या होता है? इस सरबाधिक जानकारी हमें जो है मोहरों से ही मिलती है, तो सिंधोगाडी शबाधिक में अगर अच्छे से आपको पता करना है, तो सबसे जादा मोहरों को देखना होगा सरबाधिक जो है पीपल ब्रिश का अंकन दिखाए देता है जिसे से बलता है जो है पीपल ब्रिश की पूझा यहां पर जाद आच्छी होती है मोहरों में सरबाधिक जो है एक सिंग वाला बैल है यूसे यूनिकॉन बैल का जाता है एफिर यूनिकॉन बूल 고ह जाता है उसे धर्शाने का प्यास सबसे अच्छे अच्छी पर किया गया महरूर पे सरफ्षिष्ट आकरती कुरंद वाले ब्रूरा बजिशें कूबरदाल का जाता है उसको भी धर्शाने kा काम हवा है मोहरों की अगर माप करते हैं तो शिंदू गाड़ी शबता में जो मोहरों की माप रही है तीन टाइप की रही है एक तो 2.8, 2.8 गुने 1.5 इंची रही दूसरा 2.5, 2.5 और जो है 1.5 इंची रही तीसरा जो है 2.4, 2.4 और 1.5 इंची रही तो शिंदू शबता के से जो है कुल 18 प्रतिमाएं प्राप्त हुए हैं कैसी प्रतिमाएं 18 महत्पूल प्रतिमाएं मिलती हैं डियेज गाड़न ने शबता को शुमेरियन प्रभाव से यूगतमाना है डियेज गाड़न के अकार्डिंग जो है शिंदो गाड़ी शबता शुमेरियन शबता से जो है प्रभावी रही है और कहा जाता है घरों में मिले स्नानागार ब्रहद वरत्ताकार योजना पे जो है बल दिये हैं हडपा से प्राप्ति इंटों का जो अनुपात होता है चार दो एक का होता है चार रेशियो तो रुएथियो एक होता है लंबाई चार है और जो है चोनाई दो है और उसकी साथ जो उचाई होती है एक होती है अगे बात करते हैं अगला कहा जाता है शिंदो शबता की मकान तो तो कांच के ओप जिसमें पालिस लगा के बढ़ियां से काम होता था शिन्धु काल में भी होता था और आगे बात करते हैं तांबे के कुलहडी हैं तांबे के कुलहडी के बात होता है तो रोपड पंजाब से मिलता है तांबे के कुलहडी और अगर अच्छे से बात करते हैं तो जो है गोने की हड्डिया कहां से दिखाई देती हैं सुरकोड़ता से जो है आपको गोने की हड्डियां दिखाई दे जाती हैं शिन्दूश अभिता के लोग मकान का निर्मान के साकर में करते थे तो आप जानते हैं मकान का निर्मान जो है यलाकार में करते थे यलाकार मे ठीक है आगे भीषन अगनिकांड के साच आपको कहां से दिखाई देते हैं तो रोजदी से आपको भीषन अगनिकांड के साच दिखाई दे जाते हैं और आगे बात करते हैं सिचाई के लिए प्रयोक नहर का प्रयोक कहां से दिखाई देता है मालवाल, मालवाल कहां पड़ता है रास्थान, रास्थान नमकस्थान से आपको दिखाई दे जाता है मालवाल नमकस्थान से सिचाई का साच, जहां पे नहर से सजाई हो रही है जैसे आज की डेट में होती है शिंधु शबहता कैसे रही है तो मातर सत्ता अत्म रही है यानि माता जो है प्रधान रही है माता के नाम से बच्चे जाने जाते रहे हैं और आगे बात करते हैं शिंधु वासी जो है पशुपती और मातर देवी की पूजा किया करते थे मूर्थी पूजा का प्रारम किसे होता है तो शिंद्यू गाड़ी शबता से ही मूर्थी पूजा का प्रारम माना जाता है मन कर बनाने का अर्खाने लोथल और चनहोदुरे से प्राप्त होते हैं आप जानते हैं कि मन कर बनाने कहां से मिलता है फिर चित्र प्राप्त होते हैं, कित्ते 396 चित्रात्मंग लिपी रही है तो सिंदुगाटे में कित्ते चित्र 396 जित्मिलते हैं, आगे बात करते हैं या लिपी दाएं, दाएं से बाएं फिर दूसरी लाइन में बाएं से दाएं लिखी जाती है पहले कैसे लिखी जाती है पहले आपको दाहिने से बाएं लिखना है कि किस्छे परचित नहीं थे तलवार से शिन्धू गाटी शबथा यानी हलपका शबथा में सर्बॉ्टम कला करतियां तो कहां पर दिखाए देती हैं? सबसक्षारत जो कला करती है आपको दिखाए देगी? इसलिए मोहरों की जो उसाई है 1.5 इंच हर जगे दिखाए देती है आगे बात करते हैं एकला point आता है शिंधू शबता में चितरकला संबंधी सरबाधिक जानकारी किपसे दिखाई देती है तो बरतनों की चितरकारी पे दिखाई दे जाती है तो बरतनों की चितरकारी पे क्या किया गया है शिंधु शबता में चितरकला बनाया गया है और आगे बात करते हैं अगला पॉइंट आता है शिंधु शबता में पकी मिट्टी की मूर्तियों का निर्मार किस पे तो चिकोटी विधिशे किया गया है चिकोटी विधिशे आपको जो है पकी मिटियों की मूर्थियों का निर्माळ किया गया है अगर आगे बात करते हैं तांबे से बने 424 424 यंतुरों का ताम रण निधी मदद प्रsoft इसके गुन जेरिया से प्राप्त हो जाता है अगर आगे बात करते हैं अगला पॉइंट आता है शिंदू शब्यता क्या कहा रहा है अगला पॉइंट शिंदू शब्यता में जो अभिलेक हैं ऐसे युक्त मोहरे सरबाधिक कहां से दिखाई देती हैं तो शिंदू शब्यता में जो अभिलेक युक्त मोहरे हैं वो सरबाधिक हडपा से दिखाई द अगला पॉइंट आता है एक मुद्रा पे पैर में सांप को दबाये गरून का चितर कहां दिखाई दिखाई देता है और आगए बात करते हैं पॉइंट आता है प्राणा वाला नगर माना जाता है अगर आगे बात करता है अगला पॉइंट आता है आपके इस प्र holiness पे पूछा जा चुका है कि जो है पशुर आकरती है कि तो मोहरे कहां से मिलते हैं तो ये मोहन जो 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 से आपको दिखाई दे जाती है बनवाली के मकानों में अगनिवेदियां मिलती हैं हाँ बिल्कुल दिखाई देती हैं बनवाली का जो मकान होता है या फिर बनवाली का मकान जो होता है वहाँ पर क्या दिखाई देता है अगनिवेदिका दिखाई देती है काली बंगा के कच्ची इटों का भूण का इसा दिखाई देता है बहुत बढ़ियां होता है तो कैसी कच्ची इटों से घर बना हुआ है कहां पे काली बंगा में अब आगे बात करते हैं एकला पॉइंट आता है काली बंगा के भूणों में फर्स निर्माण में जो है अलंकरतिंटों का प्रियोग किया गया है तो फर्स बनाया गया वहाँ पे खूब ज़्यादे अलंकरतिंटों का प्रियोग किया गया जिसमें अलंकरण है बढ़ियां से छितरकारी है वरसु 2016 में शिंधु गाड़ी शबहता के संदरभित करने वाली विश्व की प्रथम फिल्म आती है मोहँजोदुलो तो मोहँजोदुलो के निर्देशे कौन रहे हैं आस्तोस गोवारी कर रहे हैं 2016 में फिल्म आती है शिंधु शबहता और समकालिन पूर्व की शबहताया जिसे आप जानते हैं कुवैटा शबहता तो इसका काल खंड पूचा जाता है कब से कब तक है 3500 इशा पूर्व का जो डाटा है वो कुवैटा शबहता के नाम से जाना जाता है शबहता की खोच जो है आयू रैल इस्ट्रीन के द्वारा की जाती है यहां से पकाई हुई मिट्टी के सिर और जो है वर्तन आपको दिखाई दे जाएंगे कोईटा सबता में जोबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबशबश होती है तो झूकर जाकर सब्टा जो है जूकर जाकर सब्टा की खोच वनाई 32 स्पी में एंसे मुझून दार के द्वारा किया जाता है यहां से भूरे रंग के मिठी के वर्तन तथा मिठी की पकाई के अनेग मुर्तियों का जो है मिलना दर्साय गया है इज में आपको 只ब्टे ग्लास जिसमें आपको शिंधुन गाटश बता से जोड़ा हुआ दाटा दिकाने का प्रयास किया गया है जिसमें कौन सा साच से कहां से मिला है इस पे आपको विशेश नजर बना के रखनी होगी पैनी नजर बना के रखनी होगी क्यों कि वो questions आप से पूछे जाते है पकी आप यह तो जानते हैं रंगपुर कहां पर है रंगपुर आपका कहां पड़ता है पर जानते हैं तो आप जानते हैं दायमाबाद महाराष्टर में जबकि आलमगईरिपूर कहां पर है तो मेरत उतरबरदेश में तो इस टाइप से आपको ऐसे questions भी करा दिये गए हैं लेकिन एक बार revision करना था revision जरूरी है revision सही selection संबब होता है अफजानते हैं तो इन्हें करना जरूरी है इस पर पस्तावा नहीं होना चाहिए बस आपको कल हो शकता है MC कुष कराया जाए या खुशकता परसों कराया जाए इससे जुला हुआ कराया जाए बसुला हुआ मेलते नहीं में तबते कले दिल्च शलूट जाए हैं